फर्स बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत नमस्कार आप देख रहे हैं फर्स बाइट टीवी और मैं हूँ आपके साफ में लोगरन सारी पूल पीएम इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद पाकिस्तान स्तुलग उठाए देशबर से हिंसा की खबरे सामने आ रहे हैं इमरान की समय तक आफजनी और तोर्पोर्ट कर रहे हैं हिंसा की चलते इसलामबाद पलिस ने इमरान को कोट में पेश ना करने का पैसला किया है इम्रान को जहां हिरासत में रखा गया है वहीं कोट लगेगी और उनकी नियाएक हिरासत पर सुन्वाई करेगी दरसल पाकिस्तान के पूर्पधानन्जर इम्रान खान को अलकादे ट्रस्ट के केस में इसलामबाद हाई कोट के बाहर से पाकिस्तानी रेंजर्स ने मंगलवार को गिरफतार कर लिया था जिसके बाद इम्रान खान की पार्टी PTI की नेता मुसर्रक चीमा ने ट्वीट कर दावा किया है कि वे रोग इम्रान खान को टार्शर कर रहे हैं वे इम्रान खान को पीट रहे हैं बीटी आई ने जो वीडियो ठीट किया है उसमें इम्रान खान के वकील जख्मी दिख रहे हैं। इम्रान खान का विरोध वैश्विक हो गया है। लंदन में नमाज शरीफ के घर के सामने बड़े संक्या में पाकिस्तानी इम्रान खान की गिरफतारी का विरोध कर रहे हैं। देखें लंदन का यह वीडियो। सिर्फ लंदन ही नहीं दुनिया भर के कई देशों में अमरान खान के समर तक उनकी ग्रफतारी का विरोध कर रहे हैं विरोध में लोग संखों पर उतराए हैं पीडियाई ने डलास, टोरंटो, शिकागो, नियो योग, मैंचेस्टर और लंदन में ट्रोटेस्ट का वीडियो शेयर किया देखी वाँ वाँ एफ जख दो पूरे पाकिस्तान में 12 144 लागों की जा चुकी है पाकिस्तान में मॉबाइल इंटरनेट के बाद अब टीटर सर्विस बंद हो गई है पाकिस्तान दूस अंचार प्राधिकरन ने पुस्टी किया है कि आंध्रिक मंत्राले के निर्देश पर देश बर में मॉबाइल को निलंबित कर दिया गया है मीडिया रिपोल्स के मताबिक वार्सप और फेस्बुक समेट तमाम सोचल मीडिया साइट्स को भी बंद कर दिया गया है इम्रान खान की गिरफतारी के खिलाब उनकी पार्टी पीटी आई सुप्रिम कोर्ट पहुंच कई है पीटी आई के इमर्जंसी बैठक बलाई है अभी के लिए इतना ही देखते रहें पर्स वाइटी और हाँ अपने इस चैनल को लाइक करना वे सब्सक्राइब करना ना भूलें नमश्कार